वेल्ड वेल्कम टुडीपी में हूँ आप लोगा दोस्त प्रनव तो बैए अप्रेल तो जा रहा है 2020 का बहुत सारे स्मार्टफोन आया बहुत सारे स्मार्टफोन के बारे में आप लोग को हमने शेर किया हमारे यूट्यूब चैनल के दुवारा पर यहां पे 2030 का मैं जो आ कॉल्सा स्मार्टफोन के लिए आने वाला है यहां पर किस किस स्मार्टफोन पर बारे में करना चाहिए आंपको वेट करना चाहि bornender को समॉस्तिर का रीचरिी अडी यहां पर नत्रों देल संदेम बाला है ग olduğ année्ट के के बात कर लेते हैं उसके बाद जाके 35 से मतलब 30-40,000 के स्मार्टफोन के भी बात कर लेंगा तो सबसे पहले यहां पर आते हैं जो है 10th में में लॉंच होने वारा है यूसमें इंडिया में उसके बाद ही आएगा उसी टाइम में नहीं आ रहा है कुछ दिन बाद आएगा पि देखने को मिल जाएगा इसके अंदर लेटिस्ट सौफटर के साथ एड यह वाला जो डिवाइज है यह 10th में को यूसमें लॉंच होने वाला है एड इसके साथ एक और डिवाइस आएगा जिसे में 30-40,000 के रेंज में बताऊंगा जो कि बाए एक्चुली में काफी इंटर सीरी आने वाला है यहां पर एक वर्जिन रहे गा जहां पर मिडिया टेक 8020 देखने को मिल जाएगा और जूसरा वाला एक वर्जन रहेगा जो की एग्दम प्रीमियम होने वाला है यह पर एट जेंट टू के साथ आने वाला है ऐसा कुछ बहुत सब कुछ मिला तो यह जो शो आपने पर 6.5-5 इंच का भी उले डिस्पलेई देखने को मिल जाएगा पी ओले डिस्पलेग्ए बिसिकले यहां पर क्रेज मोटरोल नहीं लाएया था प्लास्टिक ओलेड डिस्पलेग्ए जो होता है तो 144 हर्ट का रेफरेश अदने को मिल जाएगा फ्री पॉर्ष का आपको देखने को मिल जाएगा और यह मिड में में लाँच होगा इंडिया में तो दोस्तों अभी आते हैं 30,000 के रेंज में जो जो स्मार्टफोन आने वाला है वहां तो यहां पर रियल्मी GT3 देखने को मिल जाएगा यहां पर कुछ आपको Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 2 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा यह काफी पावर्फुल चिपसेट होने बाला है 7 series में यहां पर आपको 6.7 इंच का 1.5K 144 होर्श अमुलेट डिस्प्ले बेखने को मिल जाएगा 50MP का ट्रिपल कामेरा का सेटप देखने को मिल जाएगा अधिए 240W का चार्जर भी देखने को मिल जाएगा तो यह सब करतब करता रहता है काफी रियल्मी ज्यक्त करते रहते हैं कि हैपाटेस्ट छार्जर वार्ड लगके तो मतलब 240W को और यह एक इंट्रेस्टिंग ऑप्शन है क्योंकि आपे चिपसेट भी पाउरफुल डिस्प्ले भी मज़दार है अभी आते हैं सबसे इंट्रेस्टिंग लॉंच के तरफ मतलब यह इसके लिए 10 में को जाकि यूसे में लॉंच होगा एंड अफ में ऐसा कुछ आशा कर सकते हम लोग ऐसा कुछ एक्सपेक्टेट है सारे वेबसाइट एंड टेक एक्सपर्ट के दुआरा ऐसे कुछ कहा गया है कि यह इंड ऑफ में में इंडिया में आएगा गूगल पिक्सल 7a गूगल पिक्सल 6a ने कितना जाला गुल्ख लाया आप लोगो तो पता ही होगा एंड 787 देखने को मिल जाएगा टेंसर जेनरेशन 2 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा ओलेट डिस्पले ओविसली होने वाला 90 रिट्रेश्ट रहेगा एंड यहाँ पर आपको 12MP पिक्सल के अल्टरा वाइड भी देखने को मिल जाएगा विसकिने पिक्सल 7a में बहुत सारे सुधार किये जाएगी तो 6a का ओविसली एक सब्सेसर है यहाँ पर बहुत सारे चीज कमाल का होने बाद तो भाइब में तो काफी एक्साइट हूँ देखते है क्या से क्या होता है इन सारे डिवाइज के साथ वैसे आपको क्या लगता है कमेंड में जरूर से बोलिए